नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि राजस्थान कांग्रेस में एक बार फिर बवाल देखने के लिए मिल रहा है और पर्यवेक्षक के सामने दो गुट भिड़ चुके हैं, जहां पर जूते भी एक दूसरे पर चलाए गए हैं, धक्का मुक्की की गई है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि कांग्रेस के एक विधायक जो है मोना तिवारी, उनका वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उन्हें भारत माता के जय के नारे से आपत्ति है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। पहले ये हिंदू विरोधी थे, सनातन धर्म विरोधी थे, सनातन धर्म के खिलाफ बोल रहे थे, अब इन्हें भारत माता की जय से भी तकलीफ है। भारत माता की जय भी इन्हें अब रास नहीं आ रही है। कह रही है कि कांग्रेस के लिए नारे लगाओ, कांग्रेस के जयकारे करो और कोई नारा नहीं लगेगा। आप आपको बता दें कि यह वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है और तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं भी देखने के लिए मिल रही है। क्या है पूरा माजरा, विस्तार से समझेंगे। राजस्थान कांग्रेस में विधानसभा चुनाव से पहले ही बड़ा बवाल मच गया। आपको बता दें कि राजधानी जयपुर में आयोजित कांग्रेस की अहम बैठक में न केवल दो गुट आपस में भिड़ पड़े, बल्कि वहां जमकर जूतम पैजार हो गई। इस दौरान किसी कार्यकर्ता ने वहां भारत माता की जय का जयकारा लगा दिया। इससे बैठक लेने आई पार्टी की पर्यवेक्षक, उत्तर प्रदेश के विधायक और कांग्रेस विधायक दल की नेता आराधना मिश्रा उर्फ मोना तिवारी नाराज हो गई। उन्होंने साफ लहजे में कहा कि अगर कोई नारा लगाना है तो वह कांग्रेस पार्टी की जय का नारा लगाओ, इसके अलावा कोई भी नारा लगाया जाएगा तो उसे जो है अनुशासनहीनता मानी जाएगी। यानी भारत माता की जय के नारे अगर आप कांग्रेस पार्टी में लगाते हैं या कांग्रेस पार्टी के सामने लगाते हैं तो इसे आपकी अनुशासनहीनता मानी जाएगी। और ऐसा खुद कांग्रेस पार्टी के नेता द्वारा कहा जा रहा है, जो कि सोचने पर मजबूर करता है कि आखिर इनकी ऐसी क्या मानसिकता है। पहले देश के नेताओं के खिलाफ अगर आप कहेंगे कि मानसिकता थी, और अब उन्होंने कहा है कि अब भारत माता के खिलाफ, भारत माता के आप कह सकते हैं नारे के खिलाफ इनकी मानसिकता लगाना है। उनका मानसिकता जो है दिख रही है कि इसके खिलाफ जब अगर भारत माता के अगर आप नारे लगाते हैं उससे उन्हें तकलीफ है, उससे ये कहते हैं कि अनुशासनहीनता है और इसके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी। यानी कांग्रेस के अंदर अब आप भारत माता की जय के नारे नहीं लगा सकते। और वही rahul gandhi राज्यसभा में जाते हैं, बयान देते हैं, बयान देकर ये कहते हैं कि भारत हमारी माता है, मणिपुर में इन्होंने भारत माता को मार दिया, इन्होंने हत्या कर दी, आ, जो है वो मेरी माँ है, मुझे उनके लिए तकलीफ है। तो आप देखिए कि किस तरीके से इनकी दोहरी राजनीति है। जब अपनी ही पार्टी में भारत माता की जय नारे से इनके नेताओं को, इनके विधायकों को तकलीफ होती है, और दूसरी तरफ rahul gandhi मोहब्बत की दुकान खोलने की बात कहते हैं, भारत माता जो है इनकी माँ है ऐसी बात करते हैं, और उनकी पार्टी का हाल भी जरा देखिए। बात बता दें आपको, बाद में मारपीट का मामला जो है पुलिस थाने तक पहुंच गया। तो राजधानी जयपुर के आदर्श नगर ब्लॉक की बैठक में विधायक रफीक खान के समर्थकों और अन्य कार्यकर्ताओं के बीच जबरदस्त हंगामा हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि हंगामा मारपीट में भी बदल गया। इसमें कई लोगों को चोटें भी आई। इसका एक वीडियो वायरल हो रहा। जयपुर कांग्रेस के लिए बनाई गई पर्यवेक्षक उत्तर प्रदेश के विधायक और कांग्रेस विधायक दल की नेता जो है आपको बता दें आराधना मिश्रा यानी मोना तिवारी आदर्श नगर ब्लॉक कांग्रेस कमेटी की बैठक लेने पहुंची थी। इस दौरान किसी ने भारत माता की जय का नारा लगाया तो विधायक आराधना मिश्रा नाराज हो गई और उन्होंने साफ लहजे में कहा कि अगर कोई नारा लगाना है तो वो कांग्रेस पार्टी की जय का नारा लगाओ, इसके अलावा कोई भी नारा लगाया लगाया जाएगा तो उसे अनुशासनहीनता मानी जाएगी। बताया जा रहा है कि ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष मुस्तफा और अफजल के बीच विवाद हुआ था। कार्यकर्ता मोहम्मद अफजल ने आरोप लगाया था कि BJP में रह चुके व्यक्ति को ब्लॉक कांग्रेस का अध्यक्ष बना दिया गया। यानी यहाँ पर अगर BJP से अगर कांग्रेस से कोई नेता BJP में जाता है तो BJP इसे एक्सेप्ट करती है, इसे मौका देती है, लोगों से सर्व करने के लिए कोई राजनीतिक द्वेष नहीं, कोई आप कह सकते हैं उनके बैकग्राउंड से कोई उनका लेना देना नहीं। इसलिए कई सारे नेता जो कभी टीएमसी में थे, कभी कांग्रेस में थे, कभी समाजवादी पार्टी में थे, कभी दूसरी जो है दलों में थे, वो जब BJP में शामिल हुए तो उन्हें पूरे दिल के साथ उनका स्वागत किया गया और ये कहा गया कि इनके आने से पार्टी मजबूत होगी, यानी उन्हें इक्वल इंपॉर्टेंस दिया गया, एक मौका दिया गया। लेकिन यहाँ पर तो कांग्रेस के अंदर उन्हें ये भी बर्दाश्त नहीं है कि कोई अगर दूसरी पार्टी में है तो उस पार्टी से हमारे यहाँ कैसे आ सकता है। हाल ही फिलहाल में कपिल सिब्बल को लेकर भी इन्हें नाराजगी थी कि कैसे बैठक में पहुंच गए, क्योंकि वो तो कांग्रेस छोड़ दिया था, उन्होंने समाजवादी पार्टी में चले गए थे। अब उन्हें इस बात से भी तकलीफ होती है कि कोई और जो है वो ना आ जाए, कोई और जो इनकी पार्टी छोड़कर गया है, ऐसे लोगों को कोई मौका नहीं मिलना चाहिए, ऐसे लोगों को राजनीति में ही नहीं होना चाहिए अगर वो कांग्रेस छोड़कर जाते हैं, क्योंकि कांग्रेस अपने आप को सबसे बड़ी पार्टी मानती है और ऐसे में कांग्रेस दल को अगर आप छोड़कर जाते हैं तो उनके अंदर जो मोहब्बत की दुकान खोलने की बात हर जगह फैलाने वाले rahul gandhi की पार्टी में एक दूसरे के प्रति कितनी नफरत है, एक दूसरे के प्रति कितनी द्वेष की भावना है, एक दूसरे के प्रति जो है अगर आप कहेंगे कि दूसरे अगर पार्टी से आ रही है तो उनको एक्सेप्टेंस तक नहीं मिलता है, इसे लेकर मारपीट हो जाती है, इसे लेकर बयानबाजियां होती है, जूते तक चलने लगते हैं। और अगर आप देखेंगे तो पंजाब की तरफ राजस्थान भी कांग्रेस के आपसी मतभेद का एक आप कह सकते हैं सेंटर बनता जा रहा है। पंजाब में इन्होंने सत्ता गंवा दी इसी आपसी रंजिश और आपसी मतभेद की वजह से, और आज राजस्थान में भी इसी तरीके का आलम देखने के लिए मिल रहा है। आज राजस्थान में भी इनकी पकड़ जो है कमजोर होती जा रही है और कांग्रेस में दो धड़े में बढ़ता जा रहा है और ये हमेशा नजर आता है। पहले ashok gehlot और सचिन पायलट का मामला चल रहा था, अब इनके नेता भी आपसी मतभेद को लेकर बढ़ने लगे हैं। यानी कांग्रेस में एक्सेप्टेंस बोलकर कोई चीज बची ही नहीं है। मोहब्बत की दुकान खोलने वाली, बड़ी-बड़ी बातें कहने वाले नेता के पार्टी में आप देखिए कि बाहर से एक्सेप्टेंस नहीं मिलता है और भारत माता की जय के नारे लगाने पर उसे अनुशासनहीनता बता दी जाती है। तो यही सच्चाई है कांग्रेस पार्टी की, जो अब वीडियो के तौर पर सोशल मीडिया पर वायरल होती नजर आ रही है। ऐसे में आपको बता दें कि जो प्रत्यक्षदर्शी थे वहां पर, जिन्होंने ये पूरा मामला देखा, उनके अनुसार मामला तब बिगड़ा जब आदर्श नगर विधानसभा से दावेदारी जता रहे कांग्रेस नेता अफजल ने ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष गुलाम मुस्तफा की नियुक्ति का विरोध किया। इस पर अफजल और गुलाम मुस्तफा के कार्यकर्ताओं में कहासुनी हो गई, जो बाद में मारपीट में तब्दील हो गई। दोनों के समर्थकों के बीच जमकर लात-घूसे चले, जिससे कई कार्यकर्ता घायल हो गए। हालांकि वहां मौजूद कई कार्यकर्ताओं ने बीच बचाव भी किया।
हंगामे के बीच अलग अलग के गुट के नेताओं के समर्थन में की जा रही नारेबाजी से पर्यवेक्षक आराधना मिश्रा उर्फ मोना तिवारी जो है वो नाराज हो गई। उन्होंने कार्यकर्ताओं को नसीहत दे डाली कि व्यक्ति विशेष के पक्ष में नारेबाजी कोई नहीं करेगा। इस पर कार्यकर्ताओं ने भारत माता की जय के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिसे आराधना ने रोक कर कहा कि अगर नारे लगाने का शौक है तो केवल जो है Congress Zindabad के नारे लगाओ। जी हाँ, उनके ने भारत माता के जो नारे लग रहे थे, जयकारे लग रहे थे, उसे उन्होंने बीच में ही कट कर दिया और ये कहा कि अगर नारे लगाने का शौक है तो केवल Congress Zindabad के नारे लगाओ, इसके अलावा अगर कोई भी नारा लगाया तो उसे अनुशासनहीनता मानी जाएगी। और आप देख ही सकते हैं कि Congress पार्टी की जो सोच है, जो सिद्धांत है, हिंदू विरोधी, सनातन धर्म विरोधी, और अब जिस भारत में हैं, जिस भारत में रहते हैं, जिस भारत के अंदर राजनीति करते हैं, जिस भारत के अंदर एक पार्टी के तौर पर इन्हें अगर आप कहेंगे कि मान्यता मिली हुई है, जिस भारत के अंदर भारतीय लोगों का नेतृत्व करते हैं, जिस भारत के अंदर भारतीय लोगों से ही वोट मांगते हैं, जिस भारत के अंदर अपना एक राजनीतिक पार्टी ये चला रही है, अलग अलग पोस्ट पर विराजमान है, उसी भारत के अंदर उनकी ही पार्टी जो है, जो कि भारत की जनता की देन है, अगर उनकी ही पार्टी के अंदर भारत माता की जय के नारे लगाए जाते हैं तो इनके नेताओं को तकलीफ होती है। वही नेताओं को जो rahul gandhi को अपना लीडर मानते हैं और वही rahul gandhi जो कहते हैं कि भारत माता हमारी माता है, मेरी माँ है, मेरी माँ का कत्ल जो है वो मणिपुर में किया गया है, भारत माता के खिलाफ हम एक शब्द नहीं सुनेंगे, भारत में हम मोहब्बत की दुकान खोलेंगे। और यहाँ पर उनके ही नेताओं के अंदर किस तरीके की मानसिकता, द्वेष की भावना, एक दूसरे के खिलाफ जहर, और अब तो भारत माता के नारे भी उनके कान में चुभने लगे हैं। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, और अब इस मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।